दोस्तों अभी मैं त्रिकुटी घाट पे हूं और त्रिकुटी घाट के बारे में जब आपको बताऊंगा तो शायद आश्चर्य होगा कि ऐसे कैसे हो सकता है जिस नदी के बारे में आप जानते हैं आ, लेकिन उसके सच्चाई के बारे में नहीं जानते हैं, उसके कहानी के बारे में नहीं जानते हैं। अभी मैं त्रिकुटी घाट पे मौजूद हूं और यहाँ पे तीन नदियों का संगम है। तीन नदियों का संगम का मतलब मैं बता दूं, जिस नदी में, जिस पानी में हम लोग अभी खड़े हैं, हमारे भाई लोग खड़े हैं, इस नदी को नून नदी कहा जाता है। और इसी के बगल से एक सोती आती है, उसको जमुआरी नदी बोलते हैं। और इसी नदी में आगे जब आप देखेंगे तो वहां पे जो बलान नदी बहती है, जो बलान नदी उधर बेगूसराय नौला में जाके मिल जाती है गंडक में, वो बलान नदी है। यानी कि तीन नदियों का संगम वाला ये जगह है। और इसी जगह के बारे में मैं पिछले वीडियो में आप सबों से चर्चा किया था आ, शिवालय के बारे में, शिवालय मंदिर के बारे में। वो मंदिर यहाँ पे इसी त्रिकुटी घाट के किनारे वो शिवालय मंदिर यहाँ पे मौजूद है और इस जगह का, इस स्थल का बहुत ही महत्व है। खास करके आ, ये उत्तर वाहिनी है ना, आप थोड़ा सा आगे आइएगा पुजारी जी। हाँ बताइए इस नदी के बारे में, इस नदी के महत्व के बारे में बताइए।
यहाँ पर तीन नदी का संगम स्थल हुआ, ये उत्तरायण धारा महात्म्य माना गया है। संस्कृति जो है, जहाँ उत्तरायण धारा हो वहाँ धार्मिक स्थल निश्चित होता है।
जी जी जी।
तो तीन नदी का संगम यहाँ पर जो है से समागम है, नून नदी, बलान नदी, जमुआरी नदी।
अच्छा पुजारी जी, ऐसा भी सुनने को मिलता है कि इसी नदी के नीचे में यहाँ पे शिवलिंग भी एक मौजूद है।
हाँ, जो जलंधर नाम से, जलंधर बाबा के नाम से लोग जानते हैं। पूर्वज लोग कहते थे जे खास करके जल में जलंधर नाथ महादेव हैं। हाँ, लोग पूर्वजों को, पूर्वज लोग जैसे ऐसा मान्यता देते हैं।
अच्छा, मतलब वो कब देखने को मिले थे यहाँ पे? मतलब यहाँ पे वो शिवलिंग अभी भी मौजूद है नदी के नीचे है ना, जल के नीचे।
हाँ हाँ हाँ, जल में, नदी नदी के नीचे, हाँ, जल के नीचे।
तो आप लोग कभी हटा के देखने का प्रयास नहीं किए, दर्शन करने का प्रयास नहीं किए?
बिल्कुल हाँ, अब तो हाँ,
हाँ, आप लोग कभी देखे हैं? आप देखे हैं? आइए इधर आइए, इधर आइए।
अब तो बिल्कुल नदी भर गया।
बाप रे बाप, क्या बात।
हम लोग पुराने आदमी हम लोग देखे हैं जो वो सामने पहले एक तो यहाँ पर पेड़ था इमली का, उसी जगह हम सामने वो है।
हाँ हाँ, हम्म,
ऐसे हम लोग नहाते थे, सोनिया डूबी खेल रहे थे तो खेलते खेलते वो पकड़ा जाते थे, हम लोग डर करके भागे।
अच्छा, मतलब शिवलिंग पकड़ा जाते थे।
हाँ, डर करके भागते थे, फिर दूसरा बार जाते थे खोजने को लिए तो नहीं मिलता।
तो अभी चलिएगा, हम लोग भी खेलेंगे, मिलेंगे वो
अब ये सफ़र करके जाइएगा तो नहीं मिलेगा।
ना?
नहीं, हाँ अचानक, हाँ हाँ अचानक मिल जाते हैं।
मतलब ऐसे अचानक जाइएगा तो अचानक मिल जाता है। अच्छा, कितना दिन पहले आपको मिले थे
ये करीब धरिए तो बीस पच्चीसों साल पहले, फिर नहीं कभी।
और उसके बाद फिर कभी नहीं? अच्छा, बहुत ही मतलब महत्व है। और ऐसे भी आप लोग जानते हैं कि हमारा भारत देश जो है ना, वो आस्था का देश है, वो विश्वास का देश है। यहाँ पे ऐसे ऐसे चीज हैं, ऐसे ऐसे धार्मिक स्थल है, ऐसे ऐसे पौराणिक स्थल है जिसके बारे में आप जानेंगे तो आप आश्चर्यचकित हो जाएंगे। वही ये जगह है। यहाँ पे जो महत्व है पुजारी जी के द्वारा भी हमें जानने को मिला। और खास करके इस जगह के बारे में जब ऐसा जाने कि यहाँ पे तीन नदियों का संगम है, बलान नदी, नून नदी और जमुआरी नदी।
जमुआरी नदी।
तो ये बहुत ही अद्भुत लगा, मुझे लगा कि आप सबों से ये साझा करना चाहिए। खास करके हमारे क्षेत्र के भी जो लोग हैं उन्हें भी नहीं पता होगा कि ऐसे स्थल यहाँ पे मौजूद है जहाँ पे तीन नदियों का संगम है एक साथ, है ना गुंजन भैया? और कुछ आप बताएंगे विशेष?
नहीं, वही है, हम लोग भी कहानी सुने है कि नदी के बीच में एक ऐसा शिवलिंग है जो बहुत बड़ा है और, और नदी जब बन रही थी उसी टाइम में मतलब एक कहा जाता है, ऐसी कहानियाँ हैं और आस्था का देश है, विश्वास का।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन अभी भी जो बुजुर्ग लोग हैं, अभी चूँकि रैंडमली ये बात शूटिंग हो रहा है इसलिए नहीं आ सकते, लेकिन कुछ लोग हैं वैसे जो बोलते हैं कि जो हाँ देखा है हमने, जो मछुआरे हैं यहाँ पे मछली मारने और वो जलकर जो डालते हैं बांस हिला हिला के नीचे, उसी में उनको ऐसा लगता है कुछ है नीचे में, और बहुत बड़ा शिवलिंग है, बहुत बड़ा शिवलिंग है।
हाँ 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 बहुत बड़ा शिवलिंग,
और वो सामने आप देख रहे हैं नीलकंठ महादेव का वो मठ है और बीच में नदी का संगम और उत्तरायण नदी इधर से बहती हुई आती है और आगे जाके बलान बन जाती है नून नदी।
बिल्कुल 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 हम्म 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 जी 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 जी
और ये भी, और इसी के से आप पौराणिक आस्था और विश्वास के कारण मान सकते हैं कि वो मठ कितना पुराना होगा।
जी जी बिल्कुल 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 बिल्कुल
और यह नदी का संगम, चूँकि ग्रामीण इलाका है, यहाँ कुछ वैसा सरकार का, लेकिन सुनने में आया है शायद डैम बनने वाला है यहाँ, तीन नदी का संगम है तो यहाँ डैम बनाएगी सरकार, और आगे जो हो।
बिल्कुल नहीं, वास्तव में ये अद्भुत है और ऐसे जगह का विकास निश्चित रूप से होना चाहिए जो ये बिहार का समस्तीपुर जिला अंतर्गत सरायरंजन प्रखंड में आता है। ये जगह का आप थोड़ा सा विशेष रूप से बताइएगा।
जी जी। सरारंज, यह सरायरंजन प्रखंड के मूसापुर पंचायत में यह जगह आती है जो नीलकंठ महादेव स्थान है और यह त्रिकूट घाट है। और सामने फिर पड़ जाए, वहाँ आगे जाइएगा दलसिंहसराय प्रखंड पड़ जाएगा, मंदिर का एरिया आता है सरायरंजन में, और मंदिर के एरिया से थोड़ा आगे बढ़िएगा तो टोटल आ जाता है दलसिंहसराय प्रखंड में।
अच्छा, ये नून नदी का यहाँ से फिर अंतिम छोर कहाँ पे है?
अंतिम छोड़िए वरुणा होती हुई फिर सीधे उधर चली जाती है, वरुणा तक हम लोग को आइडिया है।
अच्छा,
और उसके बाद वो बहुत लंबी नदी है, उसके बाद वरुणा से आगे ये नदी चली जाती है। और यहाँ से जब बलान बनेगी है आगे जाके, तो ये बलान नदी वो दलसिंह सराय होते हुए, दलसिंह सराय बाजार में जो नदी है यही नदी जाती है आगे जाके, वहाँ से होते हुए बेगूसराय में जाके ये गिर जाती है।
मतलब यहाँ से जो आगे बलान नदी के रूप में लोग जानते हैं वो यही नदी है और यहीं से बलान नदी का प्रारंभ होता है, शुरुआत होता है।
जी जी, यही नदी है, प्रारंभ यहीं से होता है। जमुआरी और नून नदी का पॉइंट है। अभी तो पानी कम आता है चूँकि मिट्टी भर गया है, लेकिन जब पानी बढ़ जाता है तो आपको वो लगेगा कि जो दो नदी जाके आगे एक बन जाती है।
जी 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 अच्छा, हाँ, मतलब ऐसा प्रतीत होता है देखने से।
जी बिल्कुल, दो, हाँ हाँ ऐसा प्रतीत होता है। जमुआरी की, जमुआरी का पानी आएगा और इधर जब नून का जाता है वो लगेगा आपको संगम स्थल यहाँ से आगे जाके एक नदी बन जाती है।
हाँ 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 अरे वाह, क्या बात, क्या बात।
और सरकार से भी यही निवेदन है कि इसको पर्यटन स्थल बनाया जाए।
बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि
और जहाँ तक हम लोग से जो होता है सामाजिक कार्य जितने छोटे स्तर पर होता है करने के लिए जागरूक आप आए, आपके कारण सोशल मीडिया के कारण आज जागरूकता भी लोगों में बढ़ेगी, सभी लोग सुनेंगे, पदाधिकारी से लेकर के नेतागण, संसद, विधायक सब सुनेंगे और यहाँ का विकास हो, यही हम लोग चाहते हैं।
बिल्कुल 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 निश्चित रूप से। खास करके मैं बता दूं कि अगर आ, मुझे लगता है कि बिहार से बाहर का जगह होता तो शायद अभी तक ये ऐसे वीरान पड़ा नहीं होता, है ना?
जी जी, हम्म, बिल्कुल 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 नहीं,
क्योंकि छोटे छोटे स्थलों को ऐसे बना दिया जाता है कि लोग वो पर्यटन स्थल के रूप में लोग उसको जानते हैं और वहां पे जाते हैं देखने के लिए। लेकिन अब ये समझिए कि इतनी बड़ी महत्व है यहाँ का, इस जगह का, इतना बड़ा खासियत है जो तीन नदियों का संगम हुआ है यहाँ पे, और फिर वो बलान नदी के रूप में प्रवाहित होकर उधर बेगूसराय की इधर जाती है।
और एक समस्या यहाँ विकास के ये भी होती है कि उधर के सीओ साहब बीडीओ साहब बोलेंगे हमारे क्षेत्र में नहीं है, और उधर के बीडीओ सीओ साहब कहेंगे कि अरे यहीं तक तो हमारा है, आगे तो फिर दलसिंहसराय का है, तो वहाँ फिर हमको एनओसी लेने में दिक्कत होगा, लिखने में दिक्कत होगा, जो कानूनी प्रक्रिया उसमें दिक्कत हो सकता है, उसके कारण भी यहाँ विकास कार्य रुका हुआ है।
हम्म, हम्म, हम्म,
और कटाव देख रहे हैं, यह स्थिति है कि सामने अगर आप कैमरा घुमाइए, ये कटते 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 यह स्थिति बन गई है जो मठ के नज़दीक जाके वहाँ रोड टूटने पर लगा हुआ है।
सही बात है, ऐसा नहीं होना चाहिए।
ऐसा नहीं होना चाहिए और पर्यटन रूप के स्थल में इसको विकास किया जाना चाहिए।
जो जगह है, जो यहाँ का महत्व है, उसे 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 वो अस्तित्व मिलना चाहिए। बस इतना सा निवेदन है। बाकी इस जगह के बारे में जानकर आप सबों को कैसा लगा हमें जरूर बताइएगा। मैं फिर मिलता हूं, तब तक के लिए जय हिंद।